हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं तीन स्टॉक के बारे में आप लोगों को इस में बताने वाला हूं जो यहाँ पर से मेटल सेक्टर को बिलोंग करते हैं। और जो मेटल सेक्टर की बात की जाए तो यहाँ पर है बहुत ही ज़्यादा बुलिश है मेटल सेक्टर। और यहाँ पर जो इसके जो एक्सपर्ट्स है जो यहाँ पर से मेटल सेक्टर में ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, इन्वेस्ट कर रहे हैं, ट्रेडिंग कर रहे हैं, वो उन लोगों का जो टारगेट है वो क्या बोल रहा है। अलग अलग ब्रोकरेज कंपनियाँ होती है, ब्रोकरेज रेटिंग कंपनियाँ होती है, तो वो रेटिंग कंपनियाँ इस कंपनी मतलब ये तीनों की तीनों कंपनियों को कितना टारगेट बता रही है। तो सबसे पहले ये तीन कंपनी कौन सी है, सबसे पहली कंपनी आ जाती है JSW स्टील, उसके बाद आ जाता है tata steel, तो यहाँ पर आप लोगों को नेक्स्ट कंपनी है sail, ठीक है। तो यहाँ पर से आप लोगों को ये सारी की सारी कंपनियों में आप लोगों को क्या टारगेट देखने को मिलने वाले हैं आने वाले टाइम में, ऑलमोस्ट वन ईयर के अंदर, वन ईयर के आसपास में। तो ये चीज़ याद रखना, ये टारगेट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। और आप लोगों ने क्या इन्वेस्ट करके रखा हुआ है वो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। तो अभी हम डायरेक्टली न्यूज़ के ऊपर चलते हैं, क्या टारगेट्स बताए जा रहे हैं रेटिंग एजेंसियों के द्वारा। तो सबसे पहले यहाँ पर से बताया जा रहा है टारगेट ब्रोकरेज जो टर्न जो जो ब्रोकरेज के जो बादशाह होते हैं बहुत ज़्यादा मतलब वो रेटिंग करते हैं, उन लोगों ने जो आ, बोला है कि वो बहुत ज़्यादा बुलिश है tata steel के अंदर और उनका जो टारगेट है उसको री सर्क्यू मतलब री अरेंज किया गया है। पहले जो टारगेट था उसको बदल के नया टारगेट बताया जा रहा है। तभी टारगेट क्या हो सकते हैं वो आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ आने वाले समय में tata steel के अंदर। तो ये वीडियो अंदर देखते रहना, ठीक है। तो यहाँ पर से आप लोग नीचे की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर से आप लोगों को बहुत सारे चीज़ें देखने को मिल जाती है कि कंपनी ने कितना परसेंट का प्रॉफिट दिया है, पिछले पिछले फोर्टी टू वीक्स में कंपनी ने कैसा परफॉर्मेंस दिया है, वो सारी की सारी चीज़ें। तो यहाँ पर से आप लोगों को नीचे की तरफ चलते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे बड़ा ये वाला पोस्टर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर अलग अलग रेटिंग रेटिंग एजेंसियाँ या आप लोग बोल सकते हो कि ब्रोकरेज इस हाउ ब्रोकरेज हाउस होते हैं, उन लोगों ने यहाँ पर से टारगेट बताए हुए हैं। पहले के टारगेट ये थे और after target after result result आने के बाद टारगेट उन लोगों ने चेंज कर दिए। तो यहाँ पर से सबसे पहला यहाँ पर से एम्बिट ने टारगेट बोला है कि बाय करना है, अगेन बाय ही करना है। और यहाँ पर आप लोगों को आफ्टर रिजल्ट, यहाँ पर पहले बिफोर रिजल्ट इतना टारगेट बताया जा रहा था one thousand two hundred seventy four और after result one thousand three hundred thirty four thirty five का टारगेट बताया जा रहा है। उसके बाद एनक्विट की बात करें, एनक्विट स्टॉक ब्रोकरिंग हाउस है, उसकी बात करें अगेन बाय का टारगेट बताया जा रहा है। पहले यहाँ पर से seven hundred sixty three rupees जो बहुत ज़्यादा आराम से इन, इस कंपनी ने अचीव कर लिया है। और अभी का टारगेट बताया जा रहा है One thousand three hundred eighty five rupees का, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। अभी हम बात कर लेते हैं बहुत ही ज़्यादा जाना माना रेटिंग हाउस, आप लोग ब्रोकरेज हाउस बोल ब्रोकरेज हाउस बोल सकते हो, C S C L S E, ठीक है। तो इसका भी बाइंग का ही बोला गया है और पहले का टारगेट था वन थाउजेंड वन हंड्रेड फिफ्टी और अभी का टारगेट बताया जा रहा है one one thousand three hundred hundred fifty, ठीक है। और यहाँ पर से एडल वाइस ने बताया हुआ है बाई का टारगेट और यहाँ पर से टारगेट तेरह सौ का है और यहाँ पर भी तेरह सौ का ही है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, पहले भी तेरह सौ का था और अभी भी तेरह सौ का ही टारगेट बताया गया है। अभी I D B I capital ने बताया है बाय का, अगेन बाय का बोला है और eight hundred twenty six rupees पहले बताया जा रहा था और अभी की बात करें three hundred twenty nine one thousand three hundred twenty nine rupees बताया जा रहा है। इन्वेस्टेक की बात करें तो यहाँ पर से बाय अगेन और 1174 पहले बताया गया था, 75 बताया गया था और अभी की बात करें 1850 बताया जा रहा है, जो यहाँ पर से सभी ब्रोकरेजेस हाउस से ज़्यादा है। और मेरे हिसाब से ये वन ईयर में तो शायद ऐसे ही बुलिश रहा कंपनी, तो यहाँ पर से हो सकता है इस टारगेट को अचीव करके ऊपर भी जा सकता है, पर मेरे को ये वन ईयर के अंदर ये टारगेट अचीव होना मुश्किल लग रहा है। ये सारे जो दूसरे जो टारगेट्स है ये वाले सारे के सारे ये आराम से टारगेट हीट होते हुए देखने को मिल जाएंगे आने वाले टाइम में, पर ये थोड़ा हार्ड लग रहा है मेरे को, ठीक है। अभी हम बात कर लेते हैं जेरी फीस के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने भी बाय का टारगेट बाय बोला है और उसके साथ साथ पहले one thousand one hundred twenty five rupees बोला था और अभी की बात करें ऑलमोस्ट पंद्रह सौ रुपये वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का बोला हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को ये चीज़ ध्यान में रखनी है। मैंक्वेयर की बात करें, मैंक्वेयर, तो यहाँ पर इस कंपनी इस कंपनी ने one thousand forty five rupees का बताया था टारगेट और अभी की बात करें आफ्टर रिजल्ट 1645 का बता रहा है ये टारगेट, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, कंपनी बहुत ही ज़्यादा शानदार तरीके से आगे बढ़ रही है। कंपनी का जो रिज़ल्ट है वो भी अच्छा आया है इसी की वजह से, और कंपनी के जो न्यूज़ है वो भी उसके फेवर में आ रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, आने वाले समय में हो सकता है कि और भी तेज़ी देखने को मिले और ऐसा हो सकता है कि थोड़ा करेक्शन देखने को मिलेगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि हर बार कोई भी शेयर ऐसे ऐसे ही भागेगा, ऐसे ऐसे हमेशा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। थोड़ा बहुत करेक्शन आता है और उसके बाद फिर से भागना चालू कर देता है। कोई दिक्कत नहीं है, कंपनी अच्छी है। tata steel के बारे में मैंने सारे के सारे टारगेट बता दिए। अभी हम बात कर लेते हैं नेक्स्ट कंपनी JSW steel के बारे में। तो यहाँ पर से नेक्स्ट कंपनी है JSW steel और एक्सपर्ट्स give buy call for this metal stock. तो यहाँ पर से कौन कौन से स्टॉक है वो आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो जो एक्सपर्ट ये जो न्यूज़ है ना वो, वो अभी अभी एक बजे ही आई है, ये चीज़ याद रखना। आप लोगों को बहुत पुरानी न्यूज़ नहीं है, आप लोगों को लगे कि ये पुरानी न्यूज़ दिखा रहा है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं, ठीक है। तो अभी हम बात कर लेते हैं इसका जो टारगेट है। तो यहाँ पर से सबसे पहले तीन कंपनियों के यहाँ पर बात चल रही है, चार कंपनियों की बात चल रही है, tata steel, J S W steel, SAIL और nmdc, ठीक है। तो ये चारों की चारों कंपनियों को यहाँ पर से हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले nmdc का जो करंट वैल्यू है वो बताया जा, अब वो है दो सौ रुपीज़ और आने वाले समय में इसका जो टारगेट बताया जा रहा है टू टू हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ का, ठीक है। और स्टॉप लॉस बताया जा रहा है वन हंड्रेड सेवेंटी थ्री रुपीज़ का। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। कंपनी का यहाँ पर से JSW Steel की बात कर लेते हैं तो टारगेट प्राइस बताया जा रहा है seven hundred ninety rupees, seven hundred ninety ninety rupees और स्टॉप लॉस बताया जा रहा है सेवन हंड्रेड एटी रुपीज़ का, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान में रखनी है। और उसके साथ साथ यहाँ पर से आ, sail sail का भी यहाँ पर से टारगेट बताया जा रहा है। यहाँ पर बाई टारगेट ही है, बाई टारगेट बताया जा रहा है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो 153 से लेकर 164 तक इसका टारगेट बताया जा रहा है और स्टॉप लॉस बोला है 129 का, ठीक है। अगेन यहाँ पर से tata steel की बात करें तो tata steel में सेम चीज़ ही है जो पहले हमने देखी कि टारगेट इसमें बताया जा रहा है बारह सौ रुपये का। तो यहाँ पर से ये जो टारगेट है वो आप लोगों को ऑलरेडी अच्छी होता हुआ देखने को मिल रहा है। और जो मतलब और उसके बाद स्टॉप लॉस की बात करें तो ग्यारह सौ रुपये का, सॉरी ओके ग्यारह सौ तीस रुपये का स्टॉप लॉस बताया जा रहा है, ठीक है। तो बारह रुपये बारह सौ रुपये का टारगेट और ग्यारह सौ तीस रुपये का स्टॉप लॉस। तो ये सारे के सारे आप लोगों को मैंने लेवल्स बता दिए। अभी शेयर्स के ऊपर चलते हैं, उसके बारे में थोड़ी बहुत और बातें करते हैं। एक मेरे को कंपनी बतानी है। तो यहाँ पर से आप लोगों को सबसे पहले बारह सौ रुपये का जो टारगेट बताया जा रहा था वो आने वाले समय में मेरे हिसाब से तो हिट हो जाएगा आराम से। आ, पिछले दिन पिछले सात तारीख को यहाँ पर से हमें देखने को मिला था सेवन पॉइंट फाइव परसेंट की अपर मूव। फाइव डेज़ में इसने फोर्टीन परसेंट का अपर मूव दिखाया है। सिक्स वन मंथ की बात करें थर्टी वन परसेंट, सिक्स मंथ की बात करें वन हंड्रेड सेवेंटी परसेंट और सिक्स मंथ वन ईयर की बात करें तो थ्री हंड्रेड थर्टी परसेंट का इसने इजाफा हुआ है। कंपनी की प्राइस में एक समय ये जो प्राइस थी दो सौ तीस, दो सौ सत्तर रुपये, दो सौ अस्सी रुपये के आसपास चल रही थी, वो अभी वन थाउजेंड टू हंड्रेड पहुँचे गई है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, आप लोगों को जो टारगेट्स है, जो लेवल्स है वो आप लोगों को मैंने बता दी है, तो आप लोगों को इसके ऊपर थोड़ा ध्यान रखना है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय गुड बाय, फिर मिलते नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय, और कोई भी दिक्कत हो मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। Good bye.